Good morning to all students of Motion Education Private Limited. My name is Gaurav Singh Jhala, faculty Social Science, और आज हम हमारे crash course की सीरीज़ में सेकंड लेक्चर लेने जा रहे हैं Mineral And Energy Resources का। Mineral And Energy Resources के प्रीवियस लेक्चर में हमने ये देखा था कि मिनरल्स या रिसोर्सेज इनका इंपॉर्टेंस क्या है। मिनरल्स बहुत ही आसान भाषा में अगर बात करें तो हमारे आसपास जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जितनी भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं, जितने भी डेली रूटीन के लाइफ के हम कोई भी ऑब्जेक्ट आप अपने घर से लेकर अपने ऑफिस में या अपने स्कूल से लेकर अपने प्लेग्राउंड में जो भी चीज़ देखते हैं, कहीं ना कहीं वो किसी ना किसी मटेरियल से बना है। मटेरियल प्लास्टिक, आयरन या आप बात करो केमिकल, हर एक छोटी मोटी चीज़ जो आप अपने आसपास देखते हो वो किसी ना किसी मटेरियल से बनी है, किसी ना किसी मिनरल से बनी है। मिनरल एक ऐसी टर्म है जिसको अगर हम बहुत कंसाइज वे में डिफाइन करें तो मिनरल्स वो चीज़ हैं जो हमें या तो हमारे नेचर में अवेलेबल जो रिसोर्सेज हैं, चाहे अर्थ से हम बात करें माइनिंग के थ्रू निकल रहे हैं या मिल रहे हैं, या अर्थ के आउटर सरफेस पे जैसे कि फर्नीचर हो गया, टिम्बर हो गया, हर एक चीज़ जिसको हम किसी यूजफुल एंटिटी में कन्वर्ट कर रहे हैं वो रिसोर्स कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप रोड पे चल रहे हो तो जो आप रोड्स देखते हो जिस मटेरियल से वो कंस्ट्रक्ट होता है, कोलतार या डामर जिसे हम कहते हैं, वो भी अर्थ के उसी सोर्स से निकलता है जहां से पेट्रोलियम एक्सट्रैक्ट किया जाता है। सिमिलरली अगर पेट्रोलियम को एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है तो पेट्रोल के साथ जो आप जितने भी फॉर्म ऑफ फ्यूल्स देखते हैं, चाहे पेट्रोलियम है, चाहे डीजल है, चाहे गैस है, ये सभी मिनरल्स अर्थ से हमें मिलते हैं। आज के सेक्शन में हम इसी सेक्शन पे जाएंगे कि जो हमारे कन्वेंशनल सोर्सेज हैं मिनरल्स के वो कौन-कौन से हैं। कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ मिनरल्स मतलब गैस, पेट्रोलियम, कोल, ये वो तीन इंपॉर्टेंट एंटिटी हैं जिनसे हम हमारा एनर्जी जनरेशन करते हैं, स्पेशली इलेक्ट्रिसिटी। तो इलेक्ट्रिसिटी की अगर बात करें तो विद्युत की अगर हम बात करें तो विद्युत जो है वो एक ऐसी इंपॉर्टेंट इन्वेंशन है ह्यूमन की जिसके इन्वेंशन के बाद डेवलपमेंट या इंफ्रास्ट्रक्चर रेट का एक्सपेंशन ही बहुत आउटरेजस हो गया। यानी कि अगर हम जितने भी प्लांट्स की बात करें, फैक्ट्रीज की बात करें जिनके अंदर इलेक्ट्रिसिटी या विद्युत वो इंपॉर्टेंट टर्म है जिसके बिना हम आज का लाइफ का एक्सपेंशन सोच ही नहीं सकते हैं। ठीक है, तो इस इलेक्ट्रिसिटी या विद्युत को बनाने के लिए हम अलग-अलग तरीके के फॉर्म ऑफ रिसोर्सेज यूज करते हैं, जिसमें कुछ होते हैं कन्वेंशनल, कुछ होते हैं नॉन कन्वेंशनल। सिमिलरली अगर हम बात करें कि हम डेवलपमेंट के लिए आयरन, लोहा या ये जो लोहे से हमारी बिल्डिंग्स बन रही हैं, रेलवेज के ब्रिजेस बन रहे हैं, रेलवे के ट्रैक्स बन रहे हैं, रोडवेज के ब्रिजेस बन रहे हैं, ऑटोमोबाइल का कंस्ट्रक्शन हो रहा है, तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं जिसके बिना पर हम ये बोल सकते हैं कि इनके बिना या इनके एब्सेंस में there is no any sort of fast development rate we can imagine. तो जो हमने कल फर्स्ट लेक्चर में बात की थी, हमने बात की थी कुछ ऐसे इंडिस्पेंसिबल मिनरल्स का जिनके बिना डेवलपमेंट जो है बेसिकली अधूरा है। हमने बात की थी मेटेलिक मिनरल्स का, हमने बात की थी मेटेलिक मिनरल्स में आयरन और की, साथ ही साथ हमने बात की थी कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट मिनरल्स की लाइक एल्यूमिनियम, कॉपर, जिनके बिना इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जो है वो इफेक्ट हो सकता है। हमने सबसे पहले बात की थी कि मिनरल्स का अक्यूरेंस यानी अर्थ के अंदर मिनरल्स की जो अवेलेबिलिटी है वो कैसे मिलती है। यानी मिनरल्स के अंदर हमने बात की थी सबसे पहले इग्नियस रॉक्स की, ठीक है, कि जो इग्नियस रॉक्स हैं उनका जो अवेलेबिलिटी है वो कैसे मिलता है। तो इग्नियस रॉक्स में अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हमने बात की थी कि इग्नियस रॉक्स साथ में सेडिमेंट्री रॉक्स, ये जो हमारा अर्थ की पहली लेयर है जिसमें से हम मिनरल्स एक्सट्रैक्ट करते हैं, इनके अंदर जो फॉर्मेशन है वो कैसे होता है। हमने बात की थी इग्नियस रॉक्स, क्रैक, क्रीवेशेस और फॉल्ट्स, यानी अर्थ के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट मिनरल आप देख रहे हो वो किसी ना किसी अक्यूरेंस के फॉर्म में अर्थ में मिलता है। यानी अर्थ का जो आउटर सरफेस है उस आउटर सरफेस के बाद जब हम अर्थ के डिफरेंट लेयर्स के अंदर एंटर करते हैं तो यहाँ पर डिफरेंट लेयर्स के साथ साथ जो अवेलेबिलिटी है मिनरल्स की वो क्रैक, क्रीवेशेस या दरारों के फॉर्म में हमें देखने को मिलती है, ठीक है, जिसको हमने बात नाम दिया था क्रैक्स, क्रीवेशेस, ठीक है। देन हमने यही बात की थी कि जिस तरीके से इग्नियस रॉक्स में ये फॉर्मेशन होता है, सेडिमेंट्री रॉक्स के अंदर भी, यानी जिनसे हम सॉफ्ट स्टोन्स या स्टोन्स बेस्ड मिनरल्स प्राप्त करते हैं, उसमें बेड्स एंड लेयर्स की फॉर्म में हॉरिजॉन्टल स्ट्राटा, क्या बात था हमने, हॉरिजॉन्टल स्ट्राटा, यानी हॉरिजॉन्टल वे में जो एक्यूमुलेशन है वहां पर आप स्मॉल जो मिनरल्स हैं स्टोन फॉर्म के उसको हम देखते हैं, ठीक है। जैसे गोल्ड की हमने बात की थी तो गोल्ड के जो आप एक्यूमुलेशन देख रहे हो स्टोन, स्टोन में, वो हमने देखा था कैसे गोल्ड के पैचेस स्पेशली एरियाज में बने, यानी इस स्टोन में हमने देखा था कि हॉरिजॉन्टल लेयर्स में दो या दो से ज्यादा मिनरल्स का एक्यूमुलेशन है, ठीक है। तो वेन एंड लोड्स, ये हमने बात की थी, वेन एंड लोड्स जो इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं जिनका कंसंट्रेशन होता है, और जितने भी मेटालिक मिनरल्स हैं like tin, copper, zinc, lead, वो सब इसी वेन्स एंड लोड्स के थ्रू निकाला जाता है। यानी अर्थ में से कोई भी चीज सिंपली अर्थ के अंदर डिग करके आप कहीं से भी नहीं निकाल रहे हो, जहां कंसंट्रेशन है वहां एक फॉर्म होगा और उसी फॉर्म में वो चीज अवेलेबल होगी। इसका एग्जाम्पल आप समझ सकते हो कि जैसे हम किसी भी मिक्सचर को जब मिक्स करते हैं, कोई भी मिक्सचर जो एक कुछ सॉल्युबल होता है, कुछ इनसॉल्युबल मिक्सचर्स होते हैं, तो उनको मिक्स करने के बाद उनका एक सेपरेशन होता है, उनका एक लेयर जो है बनी होती है। इसको बिल्कुल आप ऐसे समझो कि जब आप एक केक का फॉर्मेशन देखते हो तो ब्रेड होती है, क्रीम होती है, देन अलग अलग लेयर्स होती हैं, तो उनका एक अपना फॉर्मेशन, एक हॉरिजॉन्टल एक्यूमुलेशन जो हम बना रहे हैं उस अकॉर्डिंग अर्थ में भी डेवलप हुआ है हजारों सालों के प्रोसेस से, ठीक है। देन हमने बात की थी प्लेसर डिपॉजिट की, गोल्ड, प्लैटिनम, सिल्वर, ये इंपॉर्टेंट जो मिनरल्स हैं ये प्लेसर डिपॉजिट, यानी ये किसी भी रिवर के बेड से भी निकाला जा सकता है, किसी भी रिवर से नहीं, जहां पर इसका कंसंट्रेशन है, जिन रिवर्स के अंदर ऐसा सोर्स है, जैसे केरला के अंदर हम बात करें तो यूरेनियम और मोनजाइट के जो है रिजर्व पाए जाते हैं, ठीक है। प्लेसर डिपॉजिट, ये हमने बात की थी जो हम कल पढ़ रहे थे कि प्लेसर डिपॉजिट जिसमें स्पेशली जो है इंपॉर्टेंट मेटल्स आती हैं, प्लेसर डिपॉजिट जो रिवर्स के फॉर्म में हमें मिलता है, रिवर्स के बेड में, नदियों के तल के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद हमने बात की थी कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स की। सबसे पहले आयरन की बात की थी। आयरन में लीडिंग प्रोड्यूसर कौन है, लीडिंग प्रोड्यूसर के साथ उसकी रीजन माइन कहाँ है, लोकेशन कहाँ है। जैसे उड़ीसा की हमने बात की थी कि लीडिंग प्रोड्यूसर है आयरन और का, और आयरन और का जो एक्यूमुलेशन है वो उड़ीसा के अंदर कहाँ कहाँ है। आयरन के दो फॉर्म में बात की थी, मैग्नेटाइट और हेमेटाइट, और कुछ इंपॉर्टेंट बेल्ट्स जैसे कि झारखंड, उड़ीसा, कर्नाटका, महाराष्ट्र और गोवा हमने आयरन के लिए पढ़ा था।
देन हमने बात की थी कि जो नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट मिनरल है वो है कॉपर। कॉपर की इंपॉर्टेंट माइंस है मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, जिसमें खेतड़ी राजस्थान में और मध्य प्रदेश के अंदर बालाघाट माइन लीडिंग प्रोड्यूसर है। एल्यूमिनियम और बॉक्साइट, एल्यूमिनियम एक और है जिसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं कहाँ से, अर्थ की सरफेस पे जो रॉक्स हैं या मिनरल्स हैं, पहाड़ों का जो अपर लेयर है उससे स्क्रैच करके निकाला जाता है, स्मेल्ट के दौरान इसको अलग किया जाता है। अगेन उड़ीसा लीडिंग प्रोड्यूसर है कॉपर के अंदर भी, एंड देन इसके second, third and fourth position पे जो स्टेट्स हैं, ठीक है। अगेन लीडिंग प्रोड्यूसर और mines related to that particular, uh, location is very very important in terms of, uh, any mineral, ठीक है। आज जो हम बात करने जाएंगे हमारा नेक्स्ट मेटेलिक मिनरल जो है उसमें हम जा रहे हैं माइका के अंदर, ठीक है। ये जो माइका है इसका जब आप एक फॉर्मेशन देखोगे तो ये आपको एक तरीके से चमकते हुए जो, अ, स्क्रैप्स हैं, जो टुकड़े होते हैं पत्थर के, स्टोन के, उसके स्क्रैप्स के रूप में आपको मिलेगा, ठीक है। अभ्रक, अ, जैसे आपने अगर देखा हो एस्बेस्टॉस जिसको हम बोलते हैं, तो ये जो, अ, आप देख रहे हो पतले पतले छीलों के रूप में ये मिलता है। माइका की जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो क्या होती है? Basically mica deposit are found in the northern edge of Chota Nagpur plateau. Northern edge का मतलब क्या हो गया? अगर हम बात करें कि बिहार और झारखंड का जो मैप है और उसके साथ जो उड़ीसा एडजेसेंट है और जो छत्तीसगढ़ एडजेसेंट है, तो बिहार, झारखंड, उड़ीसा, सॉरी छोटा नाग, अ, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, तो ये जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है इसमें जो आपके कोदेरमा और गया, ठीक है, जैसा लोकेशन वहां लिखा हुआ है, कोदेरमा गया, गया बिहार में है, बोध गया वाला जिसको हम पढ़ते हैं, Koderma and Gaya and Hazaribagh belt of Jharkhand is leading producer. Again question हमेशा आता है लीडिंग प्रोड्यूसर कौन है, तो वो लीडिंग प्रोड्यूसर आपको ध्यान रखना है। Then in Rajasthan major mica producing area is around Ajmer. ये क्वेश्चन बोर्ड में आया हुआ है वन मार्क्स के अंदर, ठीक है, वन मार्क्स में आया कि which among the following states is the leading producer of mica, तो स्टेट्स पूछा था, तो सबसे पहले तो आपका झारखंड एंड राजस्थान। इसके अलावा Nellore mica belt of Andhra Pradesh is also an important producer of country, ठीक है। तो मेन माइका डिपॉजिट आपको बताया गया है, लेकिन in Rajasthan major producing area अगर आपसे पूछा गया तो Ajmer and Nellore in Andhra Pradesh is also an important producer of country. Due to its excellent dielectric strength, dielectric strength, low power loss factor, insulating properties and resistance of high voltage, mica का जो इस्तेमाल है वो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज में किया जाता है। तो एक बहुत ही इंडिस्पेंसेबल मिनरल है और इसके ऊपर, माइका के ऊपर स्पेशली क्वेश्चंस बोर्ड्स में काफ़ी बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो लोकेशन कहाँ मिलता है, माइन का नाम अगर आपको सिंपल ये भी दिया जाए कि इन Chota Nagpur plateau Koderma Gaya Hazaribagh belt is related to which important mineral, तो हो गया क्वेश्चन आंसर माइका। अगर आपसे पूछा जाए कि Rajasthan, uh, in Ajmer and Nellore which important mineral is constitute from these two locations, तो माइका उसके अंदर चला जाएगा। तो इसी तरीके से जो हम बात कर रहे हैं कि जितने भी हमारे मिनरल्स हैं उनके लिए हमें लोकेशन, और लोकेशन वाइज स्टेट, यही दो इस चैप्टर के मेन कंस्ट्रेंट्स हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट बात करते हैं इसके अंदर। अब हम उस सेगमेंट के मिनरल्स पे जाएंगे जो कि नॉन मेटेलिक के साथ साथ एनर्जी के ऊपर भी जाते हैं, यानी माइका हमने नॉन मेटेलिक में पढ़ लिया, अब हम बात करेंगे वो मिनरल्स जो हमारे एनर्जी रिसोर्सेज हैं। एनर्जी रिसोर्सेज जिनसे हम बेसिकली किसी ना किसी तरीके का इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूशन प्रोडक्शन कर रहे हैं, जैसा कोल बेस्ड प्लांट हो गए, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बेस हो गए, वाटर से इलेक्ट्रिसिटी डेवलपमेंट करना, या सीधे सीधे कोल को कंबस्ट करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना। अब कोयले का जो बेस है, कोयले के तीन बेसिक, चार बेसिक फॉर्मेट होते हैं, ये हमें पता होना चाहिए। सबसे पहला जो कोल है वो है एंथ्रेसाइट। ठीक है, एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट जो है ये 70% कार्बन कंटेंट रखता है, यानी एंथ्रासाइट बेसिकली 70% कार्बन कंटेंट रखता है, और ये जो एंथ्रासाइट टाइप का कोल है ये सबसे फाइन क्वालिटी कोल होता है। ठीक है, एंथ्रासाइट के बाद जो हम जाते हैं वो है बिटुमिनस। ठीक है, तो बिटुमिनस जो कोल है इसका जो कंस्टेंट है बिटुमिनस का वो है 50 से 60%। ठीक है, इसके बाद जाता है लिग्नाइट। लिग्नाइट जो है, लिग्नाइट कोल कंस्टेंट करता है 50% से कम, और उसके बाद आता है पीट, जो कच्चा कोयला जिसको बोला जाता है, पीट कोल। ठीक है, पीट, आप जैसे इसके फॉर्मेशन में भी देख रहे होंगे तो इसमें से आपको माइक्रो ऑर्गेनिज्म या बहुत ही ज्यादा डिकम्पोज छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म देख, देखने को आ रहे हैं जो बेसिकली बाकी में आपको नहीं मिलेंगे। ये बहुत क्रिस्टलाइज फॉर्म में होता है। Coal is an important indispensable mineral for electricity production, और वो आज से नहीं हजारों सालों के कंप्रेशन से बना है, यानी आज से लाखों हजारों सालों पहले जो गोंडवाना बेल्ट के अंदर जो आप देखोगे, जो गोंडवाना बेल्ट पूरा छोटा नागपुर प्लेट्यू में है, दामोदर सोन वैली जो है वेस्ट बंगाल में, वहां इसका मेन कंसंट्रेशन है भारत के अंदर। कोल वो इंपॉर्टेंट चीज है जो कि रेलवे से लेके हर एक तरीके का इंपॉर्टेंट सेक्टर यूज करता है। ठीक है, तो energy can be generated from the fuels like coal, petroleum, natural gas. Coal की वैरायटी मैंने बताई, anthracite, bituminous, lignite and peat. इसको आप शॉर्ट कोड में भी बना सकते हो ए बी एल पी, ताकि आपको याद रहे कि जो अगर आपको कभी क्वेश्चन देगा कि which among the following, which among the following is a type of a coal, anthracite, haematite, magnetite and all of these, तो आपको पता होना चाहिए कि हेमेटाइट और मैग्नेटाइट ये तो आयरन और हो गया, और जो एंथ्रेसाइट है वो कोल का एक टाइप है, एक और है। ठीक है, तो ए बी एल पी इस कोड से अगर आप याद रखोगे तो आपको ज्यादा लंबे समय तक वो याद रहेगा। ठीक है, now lignite is known as brown coal, सीधे क्वेश्चन डेवलप हो गया, which among the following coal is known as brown coal. ठीक है, anthracite, bituminous, lignite and peat. Brown coal कहते हैं क्योंकि हल्का ब्राउनिश होता है, लेकिन क्रिस्टलाइज फॉर्म में होता है, हार्ड होता है, और जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं जो ज्यादा महंगा आयरन, जो ज्यादा महंगा कोल अपने लिए इस्तेमाल नहीं करती हैं for the quality of anthracite, वो बेसिकली बिटुमिनस कोल का सबसे, लिग्नाइट कोल का इलेक्ट्रिसिटी में प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है। और नईवेली, तमिलनाडु में जो जगह है नईवेली, अब देखो एनटीएससी के पर्सपेक्टिव से तो बहुत सारे डेटाबेस है, तो आपको बहुत सारा कुछ पढ़ना है। आप ओवरऑल किसी चैप्टर को पढ़ें तो उस चैप्टर को पढ़ते पढ़ते आप उसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को याद रखें। तो नईवेली वो इंपॉर्टेंट जगह है जहां तमिलनाडु में इसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन किया था। और नईवेली लिग्नाइट कॉर्पोरेशन, क्या बता रहा हूं मैं, नईवेली नेवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन एक भारत भारत सरकार का उपक्रम है जो कि पब्लिक सेक्टर है, जो बेसिकली कोयले को उत्पादित करने के साथ साथ उसके ऊपर बेस्ड इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन भी करता है, ठीक है। Bituminous is deep buried and subjected to high pressure use in metallurgical industry. Metallurgical metals पे आधारित जितनी कंपनीज हैं, जैसे एल्यूमिनियम को स्मेल्ट करना, जिंक और लेड को स्मेल्ट करना, कॉपर इंडस्ट्री, ठीक है, आपकी जितनी भी माइका बेस्ड इंडस्ट्रीज होगी वहां पर इनको कंबस करने के लिए कोयले की जरूरत पड़ती है। ब्लास्ट फर्नेस में, भट्टी में, तो वहां पर बिटुमिनस कोल का इस्तेमाल किया जाता है। अब उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज कि कहां कहां भारत में कोल का कंसंट्रेशन है। देखो अगर मैप से ही देखोगे तो एक बहुत आसान सा हम इसमें लॉजिक लगा सकते हैं कि अगेन हमारा जो रीजन है, जो हमारा रीजन आता है छोटा नागपुर का प्लेट्यू, अगेन वो इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो भारत के अंदर जितना भी मिनरल कंसंट्रेशन है, that mineral concentration is basically depend on the concentration of Gondwana land. तो ये जितना भी आपका गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड हम किस लिए बोलते हैं, क्योंकि गोंड प्रजाति के द्वारा ये पूरा एरिया, छत्तीसगढ़ आप देख रहे हो यहाँ पर, C H, then Madhya Pradesh, then Orissa, then Jharkhand, तो ये पूरा एरिया आदिवासी जनसमूह से डोमिनेटेड, और गोंड वो प्रजाति थी जो सबसे पहले सेटल थी यहाँ पर। तो इस पूरे रीजन्स में जो एक लंबी लंबे बेल्ट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, जो मैंने आइडली बनाए हैं, not particularly appear in that particular segment, और मेघालय के अंदर जो टर्शरी कोल है उसको हम बात कर रहे हैं, और जो थोड़ा सा हमारा नई वैली तमिलनाडु में निकलता है उसकी हम बात कर रहे हैं। अब जितना भी ये कोल है, this particular coal is concentrated between the Gondwana and Damodar valley belt, ठीक है। तो the major resources of Gondwana coal which are metallurgical coal are located in Damodar valley. अब दामोदर वैली बेसिकली कहाँ है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दामोदर वैली का क्या कंसंट्रेशन है, तो वेस्ट बंगाल का जो पूरा एरिया है, दामोदर रिवर इटसेल्फ निकलती है अमरकंटक से और ईस्टवर्ड बहती है, बंगाल में जाती है, बंगाल का शोक भी से कहा जाता है दामोदर रिवर को, क्योंकि इसके अंदर जब फ्लडी रीजन में जब फ्लड आता है, जब मानसून रीजन में फ्लड आता है तो बहुत ज़्यादा डेवास्टेटिंग ये तबाही मचाती थी। तो अब इस पर इस पर डैम बन चुका है, दामोदर रिवर वैली प्रोजेक्ट, ठीक है। तो बेसिकली वेस्ट बंगाल झारखंड जिसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट माइंस के नाम अब आप सुनने जा रहे हो वो है झारिया, ठीक है, झारिया, रानीगंज एंड बोकारो। ये तो नाम आपको याद रखने ही है, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। Jharia, Raniganj, Bokaro, J B J R B इसका आप कोड बना लो, झारिया, रानीगंज, बोकारो। आपने बोकारो स्टील प्लांट भी सुना होगा, ठीक है। तो झारिया, रानीगंज, बोकारो और इंपॉर्टेंट कोल फील्ड्स, और ये वो तीन इंपॉर्टेंट कोल फील्ड्स हैं जिनके ऊपर क्वेश्चन कभी भी कहीं भी किसी भी सेगमेंट में से आ सकता है, ना केवल N T S C 1, stage 2 या बोर्ड, कहीं पे भी किसी भी तरीके का मैच द फॉलोइंग दे देंगे, किस स्टेट में है वो आप बता सकते हो, ठीक है। झारिया, रानीगंज, बोकारो। उसके अलावा the Godavari, Mahanadi, Son and Wardha valleys are contain gold deposit. जहां पर भी रिवर वैलीज का आप फॉर्मेशन देखोगे कि दो से दो से ज्यादा रिवर वैलीज का डेल्टाइक रीजन है, ठीक है। गदा, गोदा, जहाँ क्या क्या बताया आपको, गोदावरी, महानदी, सोन, वर्धा वैलीज के अंदर भी गोल्ड डिपॉजिट है। टर्शरी कोल यानी जो बेसिकली टर्शरी और ओल्ड कोल में डिफरेंस क्या है, इनके जो ईयर्स ऑफ फॉर्मेशन हैं, ठीक है, like 100 to 50 million years ago का फॉर्मेशन जो है वो आपका गोंडवाना बेल्ट में, 50 मिलियंस का जो अभी टाइम पीरियड ले रहे हैं, जो अब new gold, new coal formations के अंदर आएँगे, चाहे वो एंथ्रेसाइट या बिटुमिनस, वो टर्शरी कोल मेघालय के अंदर जाता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। पर ये तीन नाम तो झारिया, रानीगंज, बोकारो आपको याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है, ठीक है। तो टर्शरी कोल का सेक कहां पर है? मेघालय, असम, अरुणाचल प्रदेश एंड नागालैंड जो रीजन है, ये टर्शरी कोल के मेन कंस्टिट्यूट्स हैं, कंसंट्रेटेड हैं, ठीक है। अब इसके अलावा जो हमारा दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है कोल के अलावा, वो हमारा होता है पेट्रोलियम। अब देखो, बहुत स्टैटिस्टिक्स वाइज अगर बहुत सिंपल अगर मैं इसको एक ही वर्ड में बता दूं तो इंडिया के सबसे ओल्डेस्ट जो आ, हमारे पेट्रोलियम रीजन्स हैं, वो सबसे ओल्डेस्ट पेट्रोलियम रीजन है एक तो हमारा असम, ठीक है, असम के अंदर डिगबोई, नाहरकाटिया, ये सब असम के अंदर ही है। अब देखो बेसिकली असम की लोकेशन जब आप देखोगे तो असम एक बहुत स्ट्रेच्ड स्टेट है, यानी पूरा पूरा जो स्टेट है वो इस तरीके से स्ट्रेच्ड है, यानी सबसे बड़ा जो बाकी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट और अरुणाचल के बीच में जो जगह है, असम सबसे बड़ा रीजन है। तो आप डिगबोई की बात करें या नाहरकाटिया की बात करें या मोरान हुगरीजान की बात करें, ठीक है, तो ये असम में, असम में 1901 से ही ऑयल प्रोडक्शन हो रहा है। ये एक ऑन शोर पेट्रोलियम रीजन है। ऑन शोर मतलब जहां जमीन पे आधारित पेट्रोलियम निकाला जा रहा है। ऑफशोर पेट्रोलियम कहां चला जाएगा? ये देखो, ऑफशोर पेट्रोलियम जाएगा हमारा मुंबई हाई, जो आपने देखा होगा इमेजेस अक्सर आपने देखी होंगी, मुंबई हाई में पेट्रोलियम निकाला जाता है। ये आपका ऑफशोर यानी जहां पर समुद्र से तेल पेट्रोलियम निकाला जा रहा है वो ऑफशोर हो गया, यानी मुंबई के तट क्षेत्र से लगभग लगभग 20 किलोमीटर समुद्र के अंदर जहां से पेट्रोलियम निकाला जा रहा है, ठीक है। अब पेट्रोलियम का दूसरा इंपॉर्टेंट एक रीजन आता है गुजरात में अंकलेश्वर। गुजरात के अंदर अंकलेश्वर एक इंपॉर्टेंट रीजन है जहां से गैस पाइपलाइन भी जा रही है। कई बार पेट्रोलियम गैस के निकलने के जो सोर्स हैं कई बार एक ही रीजन में हो सकते हैं, क्योंकि जिस जगह से ऑयल और पेट्रोलियम गैस निकल रहा है कई बार वो सिमिलर एक सेम कंबाइंड रीजन भी हो सकता है। जैसे कि Ankleshwar is the most important oil field which is in Gujarat, ठीक है। अंकलेश्वर जो गुजरात में सबसे इंपॉर्टेंट ऑयल फील्ड है। क्वेश्चंस मैच द फॉलोइंग के लिए भी याद रखेंगे, ठीक है। Assam is the oldest oil producing state, क्योंकि जो बोर्ड का पैटर्न है वो कैसा पैटर्न है, फर्स्ट 1 टू 20 क्वेश्चन, इस साल तो अमिड कोविड पेंडेमिक वो चेंज हो चुका है। फर्स्ट 1 टू 16 क्वेश्चन 1 मार्क्स के होते हैं, जिसमें 1 लाइनर आ सकता है, यानी सीधे आपको क्वेश्चन दिया गया कि in India which is the which state is the leading oil production state, तो अब तो वो महाराष्ट्र हो चुका है, यानी कि मुंबई हाई। या क्वेश्चन आपसे पूछा सकता है कि in India which is the oldest oil producing state, तो that is Assam. Match the following भी आ सकता है, उसी को फिल इन द ब्लैंक्स बना के भी आप देख लो कि dash is the oldest land petroleum oil field in India, तो असम, ठीक है। देन मैच द फॉलोइंग में आपको लोकेशन दी जा सकती है, Ankleshwar in Gujarat, Digboi is in Assam, Mumbai High is in Gujarat, ठीक है। तो Digboi, Naharkatia and Moran Hugrijan are important oil fields in the state. Clear. 63% of India's petroleum production is from Mumbai High. ये अब एक और डेटाबेस हो गया कि सबसे ज्यादा कौन निकाल रहा है, Mumbai High. Then 18% is from Gujarat, Ankleshwar, and 16% which is Assam, जो कि सबसे पुराना बेल्ट है असम, ठीक है। तो क्योंकि कंसंट्रेशन, अब जब पेट्रोलियम, गैस ये सब चीजें निकाली जा रही हैं तो इनको कम्युनिकेट करने के लिए पाइपलाइंस भी होती हैं, यानी पेट्रोलियम और गैस को फास्ट और बिना इंटरप्शन के अगर एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना हो तो डेफिनेट सी बात है कि उसके अंदर आपको क्या मिलेगा, पाइपलाइंस, जो हमने लाइफलाइन इंडियन इकोनॉमी में देखी थी। अब गैस का कंसंट्रेशन, तो गैस के लार्जेस्ट रिजर्व जो हैं वो आप देखोगे कृष्णा गोदावरी बेसिन में, ठीक है। जो अंकलेश्वर से गैस निकल रही है वो 1700 किलोमीटर, जो यहाँ मैंने आप देखोगे तो एक लाइन बना रखी है, अंकलेश्वर गुजरात से निकलते हैं मध्य प्रदेश में हजारिया, विजयपुर, जगदीशपुर होती हुई 1700 किलोमीटर जो वो लाइन है गैस पाइपलाइन, ये जा रही है आपकी हरियाणा तक, ठीक है। Then it links the gas pipelines with Mumbai High basin with the fertilizer oriented region. जितने भी फर्टिलाइजर्स बनाने वाले रीजन है, स्पेशली राजस्थान में भी आप देखोगे तो उसका एक लिंक आता है कोटा के अंदर, तो उन सभी रीजन्स को गैस पाइपलाइन, गैस की अवेलेबिलिटी कराई जाती है उन पावर प्लांट्स को जो गैस आधारित बिजली बना रहे हैं। राजस्थान में दो हैं, धौलपुर और कोटा के अंदर, ऐसी बाहर भी हैं बहुत सारे। NTPC, national thermal power corporation जो है वो भी गैस आधारित संयंत्र लगाती है, प्लांट्स को बनाती है। नाउ अब तक की जो बात की इस चैप्टर में उसको एक समराइज वे में समझ लेते हैं, ठीक है। अब तक जो हमने बात की है मिनरल्स के अंदर, वो हमने बात की ही कि सबसे पहले तो हमने देखा on the basis of occurrence, occurrence के बेसिस पे मिनरल्स किस किस फॉर्म में मिलते हैं, ठीक है। हमने इसमें बात की थी इग्नियस रॉक्स, ठीक है, then sedimentary rocks, placer deposits, ठीक है, ये हमने बात की थी। उसके बाद हमने बात की थी मेटालिक मिनरल्स की। मेटालिक मिनरल्स में सबसे इंपॉर्टेंट है आयरन और, और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी लोकेशन और रीजन ये भी आपको याद रखने हैं, क्वेश्चन यहीं से आते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने बात की थी नॉन मेटालिक, नॉन मेटालिक में भी लोकेशन और रीजन। बेसिकली ये चैप्टर है ही इस तरीके का कि इसमें आपको इन्हीं चीज़ों पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमने बात की थी कुदेरमुख माइन की, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि कुदेरमुख जो है वो आयरन और की माइन है। प्लस हमने बात की थी बेला डाला, ठीक है, तो बेला डाला माइन जो है, बेला डाला माइन भी किसकी है, आयरन की, जो कहाँ है, छत्तीसगढ़ में, और कुदेरमुख कहाँ है, कर्नाटका में, ठीक है।
तो ये एक इस तरीके का एक शॉर्ट जब आप डेटाबेस फॉर्म कर लोगे जिससे आप रिवाइज कर सकते हो, तो ऐसा आप हर चीज़ में क्या करो, एक छोटा सा अपना एक आइकन बनाओ किसी भी तरीके का, उससे रिकॉल करो कि अब तक चैप्टर में हमने क्या पढ़ा है, कितना याद है और कितना आगे चलने वाला है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब जैसा मैं बता रहा था, ये सिर्फ मैंने समझाने के लिए बताया, बुक में नहीं है, कि अक्सर जब हम देखते हैं कि जो क्रूड ऑयल, कच्चा तेल जो होता है, जैसे सऊदी अरेबियन कंट्रीज, वेनेजुएला है, इराक है, ईरान है, जहाँ से भी ऑयल प्रोड्यूसिंग जो कंट्रीज हैं, तो ये ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज बेसिकली जहाँ पर भी रिजर्व्स होते हैं ना, रिजर्व यानी कि जहाँ पर भी इसके रिजर्व हैं रीजन में, तो वो बेसिकली कंसंट्रेशन सिमिलर पैटर्न में ही होता है। जब आप ट्यूबवेल या बोरिंग खोदते हो तो आप ऐसे तरीके से वहां से पानी के लिए ट्यूबवेल खोदते हो। कई बार आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा हो या देखा हो कि कहीं खेत में ट्यूबवेल या बोरिंग खोदते हैं, लेकिन अचानक से उससे फ्लेमेबल गैस निकल जाती है। ऐसी खबर अक्सर आती है कि गैस पाइप की पाइपलाइन में एकदम से आग लग गई और उसमें से गैस निकल रही है, आग का फ्लेम बाहर आ रही है। तो वो रीजन क्या हो गया कि जहाँ पाइप पानी के लिए पाइप खोदा गया वहाँ पर गैस की अवेलेबिलिटी पाई गई या क्रूड ऑयल की अवेलेबिलिटी पाई गई। तो वो बेसिकली इसीलिए होता है क्योंकि जो रीजन, जो कंसंट्रेशन है मिनरल्स का, वो उसी बेसिस पे बना है, due to the compression and heat. जब दो बेल्ट के कंप्रेशन और हीट से जितना भी रीजन होता है, उस रीजन में जितना भी मिनरल डेवलप हुआ है, हीट और कंप्रेशन की वजह से वहां पर जो मेटेलिक, जो, जो भी कंपोजिशन है उस एरिया का, इसी अकॉर्डिंग वहां पर मिनरल्स डेवलप हुए। तो वो जो मिनरल्स डेवलप हुए हैं वो heat compression and according to the availability of environment वहां पर डेवलप हुआ है। तो गैस के रिजर्व भी वहीं दिख रहे हैं आपको, ऑयल के भी वहीं दिख रहे हैं, फिर वापस सैंडी सरफेस आ गई और वाटर के रिजर्व भी आपको वहीं दिख रहे हैं। सिमिलरली देखो, जैसे यहाँ कन्वेंशनल गैस का रीजन है ये, तो यहाँ से गैस निकाली जा रही है। देन आप देखो gas in shale, then sandstone आ गया, जो हम मिनरल के लिए हम पत्थर की बात कर रहे थे, लाइमस्टोन की, वो सैंडस्टोन यहाँ से आ गया। देन आप देखोगे कि ऑयल भी यहाँ से निकाला जा रहा है, देन कोल्ड मीथेन गैस यहाँ से निकाली जा रही है। तो अर्थ के अंदर हर तरीके के मिनरल का कंसंट्रेशन है और इस मिनरल को फिजिबिलिटी या स्टडी के साथ निकाला जाता है कि हम जिस मिनरल को ढूंढ रहे हैं वहां पर उसके पाने की संभावना है या नहीं है। क्लियर? चलो, तो ये तो बात की हमने इसकी। अब बात करते हैं हम कुछ इनडिस्पेंसिबल चीजों की और। इलेक्ट्रिसिटी एक सबसे इंपॉर्टेंट, जैसा मैंने बताया, एक ऐसा इंपॉर्टेंट इन्वेंशन है जिसके बिना अब हम हमारी लाइफ को एक्सपेंड आगे इमेजिन नहीं कर सकते। तो इलेक्ट्रिसिटी बनाने के भी हमारे पास दो अलग-अलग तरीके होते हैं। बहुत आसान सी बात है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जिसको हम बोलते हैं कि जल आधारित विद्युत पन बिजली घर बनाकर हम इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन करते हैं। वाटर जो एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ रिसोर्स है, रिन्यूएबल क्यों कह रहे हैं? क्योंकि हर बार मानसून साइकिल से ये रिन्यू हो जाता है और इसके आधार पर जो हम प्रोजेक्ट्स लगा रहे हैं उसकी रिप्लिकेशन की जो दर है वो कोयले के बनने की दर से ज्यादा है। Clear? Now which was a renewable resource in India is a number of multipurpose projects like Bhakra Nangal जो सबसे बड़ा डैम है हमारा, Damodar valley and Kopila hydel project जो है जो जल आधारित है। केवल यही नहीं है, तो बहुत पुराने नाम है। उसके अलावा नागार्जुन सागर है, कृष्णा नागार्जुन सागर है, Sardar Sarovar dam project recently बना है, ठीक है। उसके अलावा आप राजस्थान में आप देख सकते हो न्यूक्लियर पावर कॉर्पोरेशन है रावतभाटा में। देन आप देखोगे कैगा न्यूक्लियर पावर प्लांट है कर्नाटका में, कुडनकुलम पावर प्लांट है तमिलनाडु में, काकरापार है गुजरात के अंदर, तारापुर है महाराष्ट्र के अंदर, नरोरा है उत्तर प्रदेश में। तो ये वो इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर बेस्ड पावर प्लांट्स हैं जो कि स्टार्ट हुए हैं। अब मैंने क्यों बताया ये सारे नाम? इसलिए बताए क्योंकि जो भी नाम मैंने बोले हैं उनके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं मैच द फॉलोइंग के। मैच द फॉलोइंग के यानी कि आपको क्वेश्चन दिया जाएगा लिस्ट वन, नरोरा, रावतभाटा, तारापुर और कुडनकुलम। लिस्ट टू दी जाएगी आपको जिसमें आपको स्टेट्स दिए होंगे कर्नाटका, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। आपको मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन यहीं से एक मिल गया इस मैप से, ठीक है। बाकी जितने भी ब्लैक स्पॉट आप देख रहे हो वो सब कोल बेस या गैस बेस इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के आ, जो है प्लांट है। अब इसमें डिफरेंस आप क्या देख रहे हो, एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ रिसोर्स है, एक non renewable source of resource है, ठीक है। Then thermal, thermal based electricity is generated by using coal, petroleum and natural gas, जो कि क्या है, नॉन रिन्यूएबल। एक बार कंबस्ट हो गया दोबारा नहीं आप उसको यूज कर सकते। पेट्रोल आपने एक लीटर यूज कर लिया बाइक में या कार में, उसके बाद दोबारा वो रिप्लिकेट नहीं होगा, आपको दोबारा भरवाना पड़ेगा, ठीक है। The thermal power station use non-renewable fossil fuels for generating electricity and that is why they combust environment pollution also. कोयले को जलाओगे तो कोयले की राख, फ्लाई ऐश जिसको हम बोलते हैं ना, थर्मल्स जितने भी कोयला आधारित होते हैं, अगर आपको नॉलेज हो तो फ्लाई ऐश उड़ाते हैं, और फ्लाई ऐश के अब बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट डिग्रेडेशन होता है। इसीलिए सरकार ने कुछ पॉलिसी बनाई कि फ्लाई ऐश की बनी ईंटों को घर में यूज़ करो। एक पॉलिसी हो गई कि जो भी प्लांट फ्लाई ऐश को यूज़ कर रहे हैं उनकी ऐश को कैप्चर करके उससे ईंटें बनाई जाती है और उन ईंटों से अब घर बनाए जा रहे हैं जो काफ़ी मजबूत होते हैं, जो है हीट को भी कम ट्रैप करते हैं। तो एक नई इन्वेंशन, नई टेक्नोलॉजीज आती रहती हैं। अब जैसे कि अब बात करते हैं ये मोनजाइट सैंड, ठीक है, केरला में कुछ जो रिवर सोर्सेज हैं वहाँ मोनजाइट सैंड्स में यूरेनियम की अवेलेबिलिटी पाई गई। मोनजाइट सैंड क्या होती है? मोनजाइट सैंड, जैसे मोनजाइट सैंड सिंपल सी बात समझो कि आप तो जो रिवर का बेड है, रिवर का जो आ, तल है, नदी का तल, उसमें जो कंसंट्रेशन है सैंड का, जैसे कि प्लेसर डिपॉजिट की हमने बात की थी, ठीक है, तो uranium and thorium which are available in Jharkhand and Aravalli ranges of Rajasthan, तो कुछ तो वही मिनरल्स अंदर से निकाले जा रहे हैं यूरेनियम, कुछ monazite sands of Kerala is also rich in thorium. अब वो इसको यूज करने की टेक्निक, थोरियम को कैसे अलग करेंगे सैंड से, सैंड से कितने मात्रा में निकलेगा, वो एक अलग चीज़ है, ठीक है। लेकिन हम सिर्फ क्या बात करें कि मिनरल्स, मोनजाइट, थोरियम एक ऐसा मिनरल है जो केरला में पाया जा रहा है मोनजाइट जो सैंड है उसके फॉर्म में। ये एक सिंपल एक मैंने इमेज लिखा है, इसमें ज़्यादा कुछ आ, सोचने की बात नहीं है। देन विंड एनर्जी, जो कि लार्जेस्ट, जो कि हम बात करते हैं, जो कि सबसे बड़ा एक न्यू रिन्यूएबल सोर्स है विंड एनर्जी का। Solar, wind, tidal, biomass energy are waste material. और जितने भी कन्वेंशनल सोर्स ऑफ रिसोर्सेज हैं, यानी कि जो हम बात करें कि कन्वेंशनल के अपोजिट में जब हमें जाना चाहिए फॉर रिप्लिकेटिंग मोर रिसोर्सेज, तो सोलर, विंड एंड उसमें हम जाते हैं सोलर, विंड एंड और टाइडल एनर्जी। अब विंड एनर्जी में क्वेश्चन आता है कि सबसे बड़ा विंड फार्म कहाँ है, तो नागरकोइल इन तमिलनाडु, नागरकोइल एंड जैसलमेर, जो कि सबसे ज्यादा विंड एनर्जी को बनाने के सोर्स है। अब इसमें बेसिकली देखो होता क्या है कि जो हम बात करते हैं सोलर, विंड एंड इसके अलावा क्या हो गया, solar wind and solar energy, wind energy और टाइडल एनर्जी। तो सोलर जो है, जैसे कि आपने देखा होगा आजकल बहुत सारे सोलर पैनल्स को इंस्टॉल किया जाता है, सोलर के कैप्चर, हीट को कैप्चर करके इलेक्ट्रिसिटी में उसको कन्वर्ट किया जा रहा है। तो India is the tropical country. Tropical क्यों बोला गया है? क्योंकि भारत में सनलाइट जो है वो seven to eight months easily available रहती है और उस पर बेस्ड हम इलेक्ट्रिक प्लांट्स यूज कर सकते हैं। Possibility of tapping solar energy, photovoltaic technology. अभी फोटोवोल्टिक क्या होता है, जो ये पैनल्स आप देख रहे हो ये फोटोवोल्टिक सेल्स से बने हुए हैं। ये सेल्स सनलाइट की हीट को कैप्चर करते हैं, कैप्चर करने के बाद उनको एज ए इलेक्ट्रिसिटी बैटरी में स्टोर भी किया जा सकता है और इनको as a use of electricity convert करके बनाया जाता है। तो directly into electricity solar energy is fast and become popular in rural and remote area. Rajasthan और गुजरात तो ऐसे दो स्टेट है जहां सोलर एनर्जी बहुत ज़्यादा चेंज कर रही है कन्वेंशनल फॉर्म ऑफ एनर्जी को, क्योंकि सोलर एनर्जी जो है वो इतना ईजीली राजस्थान में आठ से नौ दस महीने बहुत तेज़ी से गर्मी पड़ती है और इसी वजह से यहाँ पर सबसे ज़्यादा इस एनर्जी का विकास होने की संभावना है। बायोगैस, गोबर गैस जिसको हम बोलते हैं, गांव में जो एनिमल वेस्ट है या ह्यूमन वेस्ट है या जितने भी डिकम्पोजिशन है लिविंग ऑर्गेनिज्म, सबको एक, आ, एक बड़े टनल में डाला जाता है, एक भट्टे में डाला जाता है। और मीथेन गैस, बेसिकली गोबर गैस का दूसरा केमिकल नेम क्या है, मीथेन। तो मीथेन गैस को यूज़ किया जाता है as a form of gobar gas. तो biogas plants are setup at municipal cooperative. सरकार इनको बनाने के लिए सब्सिडी देती है, पैसा देती है, बिकॉज ये क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है, ये एक क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है, इसीलिए इसको गांव में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Shrubs from waste, animals and human waste are use to produce biogas as form of domestic gas. तो डोमेस्टिक गैस या बायोगैस के अंदर इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अब दो ऐसी टेक्नोलॉजी जिसको समझने के लिए बहुत सारा जो है इम्पोर्टेंस भी चाहिए और इसका आने वाले समय में बहुत ज़्यादा यूज़ भी होने वाला है। देखो, जियोथर्मल और टाइडल दोनों ही दो अलग कॉन्सेप्ट हैं। जियोथर्मल बेसिकली क्या होता है कि जियो जैसा कि अर्थ, तो अर्थ के अंदर जहाँ पर भी आपने कई बार ऐसा देखा होगा वीडियोस में या सुना होगा कि गर्म पानी के कुंड होते हैं, तो गर्म पानी कैसे आ गया किसी ठंडी जगह पर, या गर्म पानी का कुंड कैसे बन गया नेचुरली, गर्म पानी कहाँ से आ रहा है। मणिकरण हिमाचल प्रदेश में और पूगा वैली, ये दो नाम मैंने बताया, मणिकरण एंड पूगा वैली, यहाँ पर गर्म पानी के सोर्सेज हैं। अब बेसिकली इसको आप इमेज से समझ सकते हो कि जहाँ पर हम बात करते हैं हॉट रॉक्स, यानी जैसे हम बात करते हैं इग्नियस रॉक्स की, कि इग्नियस रॉक्स में बेसिकली क्या होता है, लावा होता है, ठीक है, मैग्मा चैम्बर से वो बाहर आता है और ठंडा होकर फटता है। अगर आपने इमेजेस देखे हो, डिस्कवरी चैनल देखे हो, तो उसमें आपको लावा बाहर निकलते दिखते हैं, बहुत हाई टेम्परेचर होता है। ये जो लावा होता है ये अर्थ के अंदर ही बेसिकली होता है और इसी के बाहर जो है क्रैक्स से, या जो आप देखोगे वॉल्केनो के अंदर जो क्रैक्स होते हैं उससे बाहर आता है। जब ये अंदर ही सॉलिडिफाई होकर जमता है या इसकी जो हीट है जब बाहर की तरफ जाती है, एनर्जी ऊपर लेयर्स के ऊपर आती है, तो कुछ सोर्स पर जहां पर वाटर होता है वहां पर ये गर्म पानी के सोर्स से डेवलप होता है। यानी जो स्टीम है ठीक है, जो स्टीम डेवलप हुई है वो स्टीम वो मेजर कॉज है जिसकी वजह से यहाँ ऊपर जो सोर्स अवेलेबल है वो गर्म पानी का सोर्स बनता है। बेसिकली बाहर का पानी तो कैसे आया, रेन से या आसपास की स्ट्रीम से या मानसून साइकिल से एक पानी का सोर्स भरा हुआ है, लेकिन नीचे से जो गर्म पानी की स्टीम या जो हॉट स्टीम जो है वो जब अर्थ की सरफेस को नीचे से गर्म कर रही है तो उस सोर्स पे गर्म पानी का सोर्स बन गया। इसी स्टीम को ट्रैप किया जाएगा और इसी स्टीम को टर्बाइंस चलाने के यूज किया जाएगा और इलेक्ट्रिसिटी बनाने के काम में लाया जाएगा। तो geothermal energy refers to the heat and electricity produced by using the heat from the interior of the earth. Groundwater in such areas absorbs heat from the rocks and becomes hot. तो वो जो लगातार मैग्मा के आसपास का जो हॉट एरिया है, गर्म एरिया है, जो पत्थर जो गर्म है, उनकी हीट की वजह से आउटर सरफेस भी गर्म है और इसी आउटर सरफेस की वजह से वहाँ जो पानी का सोर्स है, आपने देखा होगा कि इन जगहों पर जहाँ पर भी इस चीज़ें हैं, लोग इसको टूरिस्ट डेस्टिनेशन की तरह से भी मानते हैं। आलू या चावल की पोटली बांध के उसमें डालते हैं और उबले हुए चावल और आलू निकाल लेते हैं। तो वो एक लाइव इसका एग्जाम्पल है। तो कहाँ कहाँ लोकेशन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है। पार्वती वैली इन मणिकरण, हिमाचल प्रदेश में। मणिकरण एक आ, जगह भी है, टूरिस्ट स्पॉट भी है, रिलीजियस पॉइंट भी है मणिकरण गुरुद्वारा साहिब। तो Manikaran in Himachal Pradesh and located in Puga valley in Ladakh. दूसरा नाम क्या है, पुगा वैली लद्दाख में। टाइडल एनर्जी, टाइडल एनर्जी यानी टाइड्स, आपने देखा होगा हाई टाइड्स आप पढ़ते हो छोटी क्लास में, नीप टाइड और स्प्रिंग टाइड, जब सन मून एंड अर्थ एक साथ एक लोकेशन में हो 180 डिग्री में, और जब सन मून और अर्थ 90 डिग्री के एंगल में हो तो स-, तो नीप टाइड और स्प्रिंग टाइड होता है। यानी जो ज्वार भाटा आता है, जो लहरें जो उठती हैं किसी भी कोस्टल रीजन में बहुत तेज़ी से, वाटर जो तेज़ी से कोस्ट पे आता है, टाइडल जोन उसको बोलते हैं। तो ये जो फोर्स होता है इन टाइड्स का, जो फ्लो होता है इन टाइड्स का, बहुत फास्ट होता है। और इसी वजह से अगर आप इस सेकंड मैप में देख पा रहे हो तो यहाँ पर आप छोटे-छोटे इंस्टॉल्ड आप टर्बाइंस देख सकते हैं, जो कि उन, उन ही, जो वो पावरफुल जो वेव्स जो आती हैं, पावरफुल उन वेव्स की वजह से उस वेव को कैप्चर करते हैं, उस पावर पानी को कैप्चर करते हैं और टर्बाइन चलाने के लिए उसको यूज़ करते हैं। एक बार में पावर कैप पानी को कैप्चर करता है, दूसरे में छोड़ता है। जनरल नॉलेज के लिए इसको बता रहा हूँ। बट इंडिया में कहाँ संभावना है इस तरीके की एनर्जी की? Gulf of Khambhat and Gulf of Kutch. अब कई बार तो ये कंफ्यूजन होता है कि गल्फ ऑफ खंबात और गल्फ ऑफ कच्छ कहाँ है। तो Gulf of Khambhat and Gulf of Kutch on the western coast of India, यानी इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट पे, एंड सुंदरबन रीजन जो कि डेल्टाइक रीजन है वेस्ट बंगाल का, जो, आ, हुगली रिवर है, हुगली बेसिन जो है, इसे भी हम मानते हैं कि हाई डेल्टाइक जोन है, हाई डेल्टाइक रीजन है, जहाँ बहुत तेज़ी से डेल्टा आता है। और जो बेसिकली आप जो देखोगे कि सुंदरबन का जो फॉर्मेशन है बंगाल, वेस्ट बंगाल और, आ, बांग्लादेश के आसपास, वो टाइडल की वजह से ही, जो टाइड्स के साथ जो नेचुरल रिच रिसोर्सेज जो वहाँ पर रिवर और सॉल्ट वाटर की वजह से बना है, इसीलिए वहाँ का जो वेजिटेशन है, जो हम बात करते हैं, जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है, उसके डेवलप होने का एक रीज़न है। तो ये हाई टाइडल जोन होते हैं। तो ये दोनों जो रीजन हमने बात की है, यहाँ पर टाइडल एनर्जी के ऊपर आधारित प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं।
लगाए जा रहे हैं और इन्हीं के आधार पर यहाँ पर एनर्जी को प्रोड्यूस करने का काम किया जा रहा है। अब एक बार जो मैंने बताया था कि ये ये जो आपसे पूछा गया, जैसे कि विंड एनर्जी की हमने बात की थी, तो अब इसमें मैं बता दूं कि जो गल्फ ऑफ खंबात की बात की जा रही थी, ठीक है, वो कहाँ, और गल्फ ऑफ कच्छ की बात की जा रही थी, तो कच्छ रीजन तो ये वाला रीजन जो है इसे हम कच्छ कहते हैं, ठीक है, और ये जो नीचे वाला रीजन है जो मुंबई और गुजरात के बीच है इसे हम खंबात कहते हैं, ठीक है, Khambhat and gulf of Kutch. तो gulf of Kutch and Khambhat. Nagercoil wind energy के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, Jaisalmer wind energy, wind basically wind energy का एक कॉन्सेप्ट ये है कि wind energy on the high hill top, पहाड़ों के हिल्स पे जहाँ तेज़ हो एयर का फ्लो, या ओशियंस के पास जहाँ तेज़ हवाएं चलती हैं तो वहाँ पर भी इनको इंस्टॉल किया जाता है। विंड एनर्जी को इंस्टॉल कहीं भी किया जा सकता है जहाँ एयर का जो अवेलेबिलिटी है, जो विंड्स की जो अवेलेबिलिटी है वो बहुत फास्ट हो। एयर और विंड में भी डिफरेंस होता है। एयर जो हमारे आसपास मौजूद है, जो हम ऑक्सीजन ले रहे हैं उसकी बात करें, विंड जिसका एक पर्टिकुलर डायरेक्शन हो, जो ईस्ट बह रही है या वेस्ट बह रही है, तो आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा ईस्टर्लीज वेस्टर्लीज, तो ये कॉन्सेप्ट वहीं से आता है, ठीक है। तो इतनी बात हमने यहाँ तक की। अब एक बार छोटा सा रिवीजन इस चैप्टर का हम फिर देख लें कि जो पूरे चैप्टर में हमने बात की इसी डायग्राम के ऊपर, वो हमने क्या क्या बात की थी। तो सबसे पहले तो जो हमने यहाँ पर इसमें बात की उसको एक बार फिर से देख लेते हैं। मिनरल्स एंड रिसोर्सेज, इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, सबसे पहले तो हमने आ, बात की थी मेटालिक मिनरल्स। अब उस चैप्टर को हम लास्ट उसमें जाके समझेंगे metallic minerals, then non metallic minerals, ठीक है। देन हमने बात की थी एनर्जी मिनरल्स। एनर्जी के अंदर हमने बात की थी कोल। कोल के अंदर हमने बात की है तीन तरीके के, चार तरीके के कोल, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट, ठीक है। कोल के बाद हमने बात की थी पेट्रोलियम की। पेट्रोलियम में हमने बात की थी हमारा सबसे पहले पेट्रोलियम के जो रिसोर्स हैं, जिसमें हमने बात की थी मुंबई हाई सबसे ज़्यादा है प्रोडक्शन में, देन गुजरात और देन असम, ठीक है। इसके बाद हमने बात की थी नॉन कन्वेंशनल जो है हमारे, कन्वेंशनल तो हमने बात की, नॉन कन्वेंशनल में आपको सिंपल सिंपल सी बात है कि आपको बेसिकली सोलर विंड, और ये नाम तो आपको पता है कि ठीक है सोलर विंड है, टाइडल है, लेकिन इस चैप्टर के लिए आपको इनकी याद रखनी है लोकेशन, ठीक है। लोकेशन जैसे हमने बात की थी कि सोलर के लिए जैसलमेर, गुजरात और कच्छ बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, ठीक है। विंड के लिए हमने बात की थी नागरकोइल, ये नाम आपको याद रखना है, नागरकोइल जो सबसे बड़ा विंड फार्म है, ठीक है, नागरकोइल और जैसलमेर। उसके बाद जियोथर्मल के लिए हमने बात की थी पूगा वैली लद्दाख में, पूगा वैली, और हमने बात की थी मणिकरण, कहाँ पर है मणिकरण? हिमाचल में। तो ये जो पूरा फॉर्मेट है जिसमें इस, इस प्रैक्टिस से बेसिकली आपको बेनिफिट क्या मिलेगा कि जब इस प्रैक्टिस को आप फॉलो करोगे, जितना भी लेक्चर आप पढ़ते हो उसको आप रिवाइज कर सकते हो, ठीक है, कि मैंने जो भी चीज़ पढ़ी थी वो कहाँ कहाँ आके छूटी है, या मैं मुझे जितना भी इसमें चैप्टर में रिवीजन करना है वो कहाँ आके मैं इसको छोड़ सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसमें फर्स्ट सेक्शन पे भी जाऊँ, आपको बताऊँ जो हमने इंपॉर्टेंट लोकेशंस डिस्कस की थी, सबसे पहले आप इसमें ये भी किया करो कि जो मैप प्रैक्टिस है उसको भी आप फॉलो कर लिया करो। जैसे कि अगर मैं इस मैप के अंदर आपसे बात करूं कि आपको हमने बात की थी गोंडवाना रीजन जो है, गोंडवाना रीजन बेसिकली किसके लिए है? कोल बेस्ड, ठीक है। तो कोल बेस्ड गोंडवाना रीजन है जिसमें हमने बात की थी झारिया, रानीगंज, बोकारो। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट नाम है जो आपको याद रखने हैं किसके लिए? कोल के लिए, झारिया, रानीगंज, बोकारो, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं बात करूं कि हमने बात की थी तमिलनाडु में भी lignite, Neyveli lignite power corporation, plus Meghalaya में हमने क्या बात की थी? टर्शरी कोल। तो इस तरीके से आप शॉर्ट फॉर्म में इसको याद रखेंगे। उसी तरीके से हमने क्या बात की थी कि जैसलमेर में विंड एनर्जी का स्पोक, स्पोक है, आ, स्पो, काफ़ी ज़्यादा स्कोप है। देन हमने बात की थी कच्छ में और खंबात में विंड एनर्जी का काफ़ी स्कोप है। हमने बात की थी हिमाचल में पूगा वैली, मणिकरण, मणिकरण हिमाचल में और लद्दाख में पूगा वैली। तो इस तरीके से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो कि मैप के अंदर उन लोकेशन को रख लो। इस जिस भी चैप्टर में इस तरीके से प्रैक्टिस हो सकती है, मैं उसके लिए आइडेंटिफाई कर रहा हूँ कि जिस भी चैप्टर में आप इस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हो वहां आप करो, ताकि उसको आपको मेमोराइज करने में ज़्यादा आसान रहेगा, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट लोकेशन, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए स्पेसिफिकली, एंड जो पिछले चैप्टर्स हैं उसके अंदर भी, जो पिछला सेक्शन हमने देखा था उसमें भी आपको ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंटली याद रखनी है, ठीक है। प्लेसर डिपॉजिट, ये क्वेश्चन कई बार आया है स्पेशली इन बोर्ड्स की प्लेसर डिपॉजिट क्या होता है, कहाँ आपको पाया जाता है। तो प्लेसर डिपॉजिट को याद रखें। और प्लेसर डिपॉजिट बेसिकली किस लिए होता है, शॉर्ट में लिख लो कि जो हमारी इंपॉर्टेंट प्रीशियस मेटल्स होती हैं, गोल्ड, सिल्वर और प्लेटिनम, ठीक है, ऐसे लिख लो। प्लेसर डिपॉजिट का जो मेन सोर्स होता है वो क्या होता है कि रिवर के बेड से जब हम इसको निकालते हैं, इसके लिए मैंने एक स्टेट का नाम भी बताया, एक, एक नाम भी बताया था अल डोराडो, जो सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट्स में इस कॉन्सेप्ट को स्टार्ट किया गया था कि रिवर्स के बेड से गोल्ड निकालने का जो प्रोसेस है सबसे पहले वहाँ से इसको शुरू किया गया था। तो इस तरीके से इस पूरे चैप्टर में जो भी कॉन्सेप्ट हमने देखे उन्हें पढ़ें, रिवाइज करें। और लोकेशन का चैप्टर है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस बार बोर्ड के अंदर तो इसमें से केवल लोकेशंस ही आएंगी, तो मैप प्रैक्टिस इसकी बहुत ज़रूरी है इस चैप्टर की। लीडिंग प्रोड्यूसर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, और कोई स्पेसिफिक अगर नाम दिया हो जैसे कुदेरमुख हो गया, बिलडला हो, किसी माइन का स्पेसिफिक नाम तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे Koderma, Gaya, Hazaribagh belt, Chota Nagpur plateau is known for mica. तो इस चीज़ को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, ठीक है। सिमिलरली जो भी हमने बात की थी दामोदर वैली पेट्रोलियम के लिए, पूरा इस कॉन्सेप्ट को रिकॉल करें और मैप प्रैक्टिस ज़रूर से ज़रूर इस चैप्टर में करें। हाँ, अब कई बार जो क्वेश्चन का फॉर्मेट है सब्जेक्टिव जो फॉर्मेट है वो कैसे आ सकता है, ठीक है। जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि explain why non conventional source of energy, explain why non conventional sources of energy is limited and the availability, we should move from the uh, uh, we should move for the non conventional sources of uh, energy level जो है उस पर हमें जाना चाहिए, ठीक है। Then why conventional source of energy is limited and their production should be lower, should be done to the lower uh, capacity and it should uh, and the no, uh, the conventional non-conventional source of energy should be promoted in terms of conventional source of energy. तो कई बार तो टीचर खुद भी कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल में जो है कंफ्यूज होता है, जैसे मैं अभी हो रहा हूँ। तो कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल जो है इसको ध्यान रखें, जैसे कि कोल, पेट्रोलियम, गैस जो है ये कन्वेंशनल है जो आसानी से मिलते हैं। नॉन कन्वेंशनल जो न्यू हम टेक्नोलॉजीज पे जा रहे हैं, जियोथर्मल जो पोटेंशियल रिसोर्सेज है, जियोथर्मल, विंड, पोटेंशियल मतलब अभी पूरी तरीके से टैप नहीं कर रहे हैं लेकिन इन फ्यूचर उसको अच्छे से टैप किया जाएगा।
तो ये था हमारा आज का chapter mineral and energy resources का लेक्चर टू। इस चैप्टर को बहुत इंपॉर्टेंटली Revise करें, बोर्ड में इसकी बहुत यूटिलिटी है, स्पेशली शॉर्ट आंसर और वन मार्क्स में। Do like and subscribe Motion Education Foundation का चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much.